Hello everyone and welcome back. So इस पार्ट की स्टार्टिंग में हम सबसे पहले वू शियान चैंग और यानली को देखते हैं, जो कि शाही टाउन में लेक्चर अटेंड करने के लिए आए थे कि गोशु लैन के मेन लीडर देने वाले थे। ये लेक्चर सारे कल्टीवेटर्स को अटेंड करना होता है, बट वही अटेंड कर सकते हैं जिनको ये इनविटेशन भेजा गया है। और ये तीनों काफ़ी दूर से यहाँ पर आए थे। इसके बाद ये एक होटल बुक करते हैं और उसमें रेस्ट करने का सोचते हैं, पर वो होटल किसी और ने पहले ही बुक कर लिया था और वो कोई और नहीं बल्कि यानली का फियोन्से जिनजी था, जो कि इस पूरे होटल को बुक कर लेता है। यहाँ पर ये तीनों रिक्वेस्ट करते हैं कि उन्हें कम से कम एक रूम तो दिया जा सकता है, बट जिनजी के चलते उन्हें एक भी रूम खाली नहीं मिलता। इसके बाद भूषण को गुस्सा आता है कि आखिर एक खड़ूस इंसान हमारे सारे रूम खा गया। यहाँ पर पहले इन तीनों को एक रूम मिल भी जाता है, बट जैसे ही जिनजी उस होटल में एंटर करता है वो सारे रूम खाली करवा लेता है। यहाँ पर वूशियान तो उस पर काफ़ी गुस्सा होता है और कहता है कि उस कबूतर को देखा, आखिर वो इतना अनोइंग हो कैसे सकता है। एंड सिस्टर, मैं नहीं चाहता कि आपकी शादी उस खड़ूस से हो जाए, मैं उसे बिल्कुल पसंद नहीं करता और उसका एटीट्यूड देखा वो आपके बिल्कुल भी लायक नहीं है। तभी यानली कहती है कि प्लीज़ ऐसे कुछ भी कहना छोड़ दो, वूशियान ये तुम्हारे लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। यहाँ पर वूशियान परेशान रहता है कि अब वो तीनों जाएंगे कहाँ अगर ये होटल उन्हें रहने के लिए नहीं मिला। इसके बाद ये तीनों चलते चलते गोशुलैंड के पास पहुंच ही जाते हैं। यहाँ पर उन्हें अंदर एंटर करने के लिए इन्विटेशन की ज़रूरत थी, पर उनका इन्विटेशन कहीं खो चुका था। इसके बाद इन तीनों को एंट्री नहीं मिलती। तभी हम यहाँ पर अपने ड्रामे के मेन लीड वांगजी को देखते हैं, जो कि वहाँ पर एक मिशन ख़त्म करके और एक डिसिपल के साथ वहाँ पर आया था। यहाँ पर भूषण को लगता है कि शायद बंदा थोड़ा अच्छा होगा तो उन्हें एंट्री दे दे। तभी यहाँ पर भूषण कहता है कि ओ हेलो, क्या हम अंदर आ सकते हैं? दरअसल हमारे पास हमारा इनविटेशन नहीं है, बट हमें इनवाइट किया गया था, हम बिन बुलाए नहीं आए हैं। तभी यहाँ पर वांगजी कहता है कि तुम्हारे पास इनविटेशन है। भूषण कहता है कि कहाँ ना, नहीं है। तभी वांगजी कहता है कि अगर इनविटेशन नहीं है तो अंदर एंट्री भी नहीं है, पहले इनविटेशन उसके बाद एंट्री। भूषण कहता है कि बड़े खड़ूस हो। उसके बाद इन तीनों को जो रात है वो बाहर ही बितानी पड़ती है। यहाँ पर वूशियान उस इनविटेशन को ढूंढने के लिए चला जाता है। जब वो इनविटेशन ढूंढकर वापस आता है, उसे इनविटेशन मिल भी जाता है, तो रास्ते में से एम्परर्स स्माइल नाम की एक वाइन खरीद कर लाता है, जो काफ़ी एक्सपेंसिव और काफ़ी फेमस थी। और जब वो गोशुलैंड के पास आता है तो उसे वहाँ पर कोई भी नहीं मिलता, पर चैंग और यानली दोनों ही नहीं थे। इसके बाद वूशियान परेशान हो जाता है कि आखिर ये दोनों कहाँ गए उसे अकेला छोड़कर। आफ्टर that वो सोचता है कि कोई है नहीं तो अंदर एंटर करके तो देख ही सकता है, आखिर झांकने में थोड़ी ना पैसे लगते हैं। इसके बाद वो पीछे की रास्ते से, से अंदर घुसने लगता है, पर उसे वांग जी नोटिस कर लेता है और उसे जल्दी से जल्दी वहाँ से बाहर निकलने के लिए बोलता है, बिकॉज उसने गोशुलैंड के रूल्स को ब्रेक किया था। यहाँ पर वूशन कहता है कि अरे आग लगाओ ऐसे रूल्स को, मैं बस यहाँ पर घूमने आया था इसीलिए आ गया, तुम्हें क्या दिक्कत है, किसी ने थोड़ी देखा है, बस तुमने देखा है तो ये समझ लो कि तुम भूल गए। तभी यहाँ पर वांगजी कहता है कि जल्दी से बाहर निकल जाओ, नहीं तो तुम्हारे लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होगा।
यहाँ पर वूशियान कहता है कि ठीक है। इसके बाद इन दोनों में थोड़ी सी फाइट होने लगती है। यहाँ पर वांग जी उसे फोर्स करता है कि जल्दी से बाहर निकल जाओ। इनकी फाइट में जो वूशियान की महंगी वाली इम्परर्स स्माइल नाम की वाइन नीचे गिर जाती है और उसमें से वो एक बोतल बचा लेता है पर दूसरी बोतल नहीं बचा पाता और टूट जाती है। और इसी वाइन के गिरने के बाद वांग जी उस पर अटैक करना बंद कर देता है बिकॉज़ उसकी एक प्यारी चीज़ तो उसने बर्बाद करी थी। इसके बाद वूशान कहता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, तुम्हें पता भी है ये कितनी ज़्यादा महंगी और एक्सपेंसिव है, तुम्हें तो पता भी नहीं होगा बिकॉज तुम तो हो ही इतने खड़ूस, कभी हंस भी लिया करो। इसके बाद वांग जी वूशियान को लेकर अपने डैड के पास जाता है। वुशु क्लैन के मेन लीडर थे। वूशियान को पनिशमेंट मिलने वाली थी बिकॉज उसने रूल्स जो ब्रेक किए थे। इसके बाद वूशियान उन सभी से सॉरी बोलता है और कहता है कि I am really sorry, मुझे यहाँ के रूल्स के बारे में पता नहीं था। यहाँ पर वो दोनों भी उसे माफ़ कर देते हैं और कहते हैं कि इट्स ओके, पर आगे से तुम्हें ये काम नहीं करना होगा। यहाँ पर वांग जी के डैड वांग जी से कहते हैं कि उसे पनिशमेंट दे सकते हो, आखिर गलती की है तो उसकी पनिशमेंट तो मिलेगी। तभी यहाँ पर वांग जी उसे कहता है कि यहाँ के रूल्स की 300 कॉपी तुम्हें बार बार रिपीट करनी है। वूशियान इसे मानने से मना कर देता है और कहता है कि हटो यार, ऐसे कौन करता है, 300 टाइम्स कौन लिखेगा या फिर उन्हें कौन रिपीट करेगा। इसके बाद वांग जी कहता है कि तुम तो बिल्कुल भी ओबीडिएंट नहीं हो। वूशन कहता है कि मैं ऐसे लोगों के लिए ओबीडिएंट होता भी नहीं हूँ, तुम जैसे खड़ूसों के लिए। यहाँ पर वांग जी के डैड वूशन को बताते हैं कि, कि चैंग और यानली को पहले ही गोशु लैंड में एंट्री मिल चुकी है और उनको एंट्री किसी और ने नहीं बल्कि वांग जी ने ही दी थी। इसके बाद वूशियान थोड़ा अमेज होता है और कहता है कि ठीक है मान लिया, ये इतना भी खड़ूस नहीं है, शक्ल पे हमेशा 12 बजे रहते हैं। आफ्टर दैट सीन शिफ्ट होता है और हम शीशन क्लैन के लीडर रूहान को देखते हैं जो कि अपनी डिसिपल वांगशन को ऑर्डर देते हैं कि उन्हें जल्दी से ही टाइगर एमुलेट ढूंढ कर लाना है। यहाँ पर वेंशियान कहती है कि आप चिंता मत करिए, मैं उसे जल्दी ढूंढ लूंगी। अब ये टाइगर एमुलेट क्या है वो हमें थोड़ा आगे पता चलेगा। यहाँ पर वो वेंशियान को ऑर्डर देते हैं कि उसे जल्दी से जाकर गुसू लैंड में जो लेक्चर चल रहा है उसे अटेंड करना पड़ेगा, वहीं पर उन्हें कोई सुराग मिलेंगे। आफ्टर दैट हम वांग जी और उसके बड़े भाई लैंशी को देखते हैं जो कि वांग जी से कहता है कि तुम्हें तुम्हें थोड़ी सी फ्रेंड बना लेने चाहिए, तुमने वूशन को तो देख ही लिया होगा, वो कितना अमेजिंग है और हमेशा सबसे घुल मिल कर रहता है, तो तुम भी ऐसा करने की कोशिश करो। वांग जी वूशन की बात सुनकर काफ़ी ज़्यादा गुस्से में आ जाता है और गुस्सा होकर चला जाता है। यहाँ पर लैंशी कहता है कि तुम कभी ना कभी किसी ना किसी को फ्रेंड तो बनाओगे और उसी दिन का मुझे वेट है। और इसके बाद हम चारों को उसी डिसिपल की बॉडी के पास देखते हैं। यहाँ पर उसके चेहरे पर काफ़ी जले हुए निशान थे और ऐसा लग रहा था जैसे कि उसकी स्पिरिट को किसी ने पजेस कर लिया है और उसके अंदर कोई स्पिरिट नहीं है, वो बस एक पपेट का काम कर रहा है। इसके बाद अचानक से बैठ जाता है और आफ्टर दैट इन चारों को पता भी नहीं चलता कि आखिर हो क्या रहा है, इसे कंट्रोल कौन कर रहा है और कैसे कर रहा है। इसके बाद हम लेक्चर का पहला दिन देखते हैं। जितने भी स्टूडेंट लेक्चर अटेंड करने के लिए आए थे वो आगे जाकर लीडर को कोई ना कोई गिफ्ट प्रेजेंट करते हैं। पर यहाँ पर हम वूशन को देखते हैं जो कि लेक्चर के बीच में बातें करने लगता है। यहाँ पर वांग जी उसे देखता है और काफ़ी ज़्यादा परेशान होता है और अनॉय भी होता है कि आखिर ये बात कैसे कर सकता है। तभी वूशन उसे वेव करता है और कहता है कि हाय ब्रदर, बिल्कुल ठीक हो ना। तभी यहाँ पर वांग जी कहता है कि ये बस एक दिन मेरे हाथ से मरेगा। आफ्टर दैट शीशन क्लैन के लोग भी वहाँ पर लेक्चर अटेंड करने के लिए आते हैं जो कि एक्चुअली लेक्चर अटेंड करने कभी भी नहीं आते।
वहाँ के लोग जैसे ही अंदर एंटर करते हैं वो साथ में बाहर खड़े कुछ डिसिपल्स को भी इंजर्ड कर देते हैं और उसके बाद उनमें से जो वेंचर नाम का स्टूडेंट रहता है वो कुछ ज़्यादा ही एग्रेसिव था। यहाँ पर आकर भी वो सीधा जाकर लीडर की डिसरिस्पेक्ट करता है। यहाँ पर लड़ाई होना स्टार्ट हो जाती है। सारे के सारे स्टूडेंट अपनी तलवार लेकर खड़े हुए थे। आफ्टर that वांगजी का बड़ा भाई लैंशी वहाँ पर फ्लूट बजाता है और उन सभी की तलवारें ऊपर उठ जाती हैं। यहाँ पर लीडर सभी को रोकते हैं और कहते हैं कि यहाँ पर लड़ाई बिल्कुल भी अलाउ नहीं है। पेशेंट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर वो नहीं है तो I am sorry, तुम में से कोई भी मेरा स्टूडेंट नहीं बन सकता। शीशन क्लैन में से वांग शान सभी से सॉरी बोलती है और कहती है कि I am really really sorry जो भी वेंचाओ ने किया, आगे से ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। इसके बाद वो वेंचाओ को रोकती है और कहती है कि प्लीज़ अभी से सब कुछ ख़राब करने मत लग जाओ। आफ्टर that हम लैंशी और वांगजी को देखते हैं जो कि बात करते हैं कि आखिर शीशन क्लैन के लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं, वो तो एक्चुअली कभी आते भी नहीं हैं और उनकी शक्तियाँ कुछ ज़्यादा ही सुपरफिशियल लग रही हैं। मुझे लगता है कि वो काफ़ी डेंजरस होने वाले हैं हमारे इस लेक्चर के लिए और इन सभी के लिए। उनके प्लान कुछ अलग ही लग रहे हैं। लैंशी कहता है कि हाँ मुझे भी काफ़ी अजीब लग रहा है, लेकिन अब वो हमारे गेस्ट हैं तो हम उन्हें ऐसे बाहर नहीं निकाल सकते। देखते हैं कि आखिर वो क्या करते हैं और उसके बाद ही हम कुछ कर सकते हैं। और इसके बाद हम वेनशांग को देखते हैं। कुशु क्लैन के माउंटेन्स में टाइगर एमुलेट को ढूंढ रही होती है। तभी यहाँ पर उसे जाकर वूशान अप्रोच करता है और कहता है कि हेलो, तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? तभी यहाँ पर वेनशान कहती है कि तुमसे मतलब। वूशान कहता है कि मुझे तुमसे मतलब है, तुम यहाँ पर अकेले क्या कर रही हो, वैसे यहाँ पर कोई भी नहीं आता। आ मुझे पता है तुम यहाँ पर क्यों आई हो। वेनशांग थोड़ी दूर डर जाती है। तभी वूशान कहता है कि वैसे मुझे कैसे पता होगा, मैं तो मजाक कर रहा था, पर तुम्हारे चेहरे पे बारह क्यों बज गए, ज़रूर कुछ बात है। वेंगशांग कहती है कि प्लीज़ मुझे परेशान मत करो। इसके बाद अगले दिन भी लेक्चर स्टार्ट होता है और यहाँ पर हम वूशान को देखते हैं जो कि फिर से क्लास में बात करना स्टार्ट करता है। वांगजी उससे काफ़ी अनॉय तो हो ही रहा था और आज तो वूशान सिर्फ बात ही नहीं कर रहा था, तो उसने अपने टीचर पे भी अटैक कर ही दिया था। यहाँ पर उनका मजाक बनाता है और सारी क्लास हंसने लगती है। वांगजी उससे देखकर काफ़ी अनॉय हो रहा था कि आखिर इतना खाली दिमाग का बंदा कैसे हो सकता है। यहाँ पर टीचर उस पर गुस्सा करते हैं और उसे खड़े होकर उससे क्वेश्चन पूछते हैं, पर वूशान जितना बेवकूफ़ दिखता है वो उतना बेवकूफ़ है भी नहीं। इसके बाद वो सारे क्वेश्चन के फटाफट आंसर दे देता है और काफ़ी अच्छे से देता है और साथ में उसकी टीचर के साथ कंट्रोवर्सी भी स्टार्ट हो जाती है कि आप गलत हो और मैं सही हूँ। यहाँ पर टीचर उसे डांटते हैं, टीचर से कैसे मुँह चला सकते हो। यहाँ पर वूशान कहता है कि आप गलत हो तो मैं कुछ भी कर सकता हूँ। और इसके बाद सारी क्लास उससे परेशान हो जाती है कि आखिर ये बंदा किस मिट्टी का बना है। उसके बाद हम वेनशियांग के छोटे भाई वेन्यांग को देखते हैं, जिसको हमने पहले अपने कुछ स्टार्टिंग के एपिसोड में ही देखा था। इसके बाद यहाँ पर वेनयांग आर्चरी प्रैक्टिस कर रहा होता है, तो ही वूशान उसके पास आता है और उसे हेल्प करता है। वेनशियांग जब उसे वूशान के साथ दिखती है तो उसे वूशान से अलग रहने के लिए बोलती है। तभी उसका छोटा भाई कहता है कि वाई, मुझे तो लगता है कि वूशन काफ़ी स्मार्ट और इंटेलिजेंट भी है। यहाँ पर अचानक से उसका ध्यान हट जाता है, तो उसका अटैक सीधा वेंगशांग पे होता है, लेकिन जब तक वेंगशांग को वो लग पाता उससे पहले ही वूशान उसे रोक लेता है। वूशान वहाँ से बाहर निकलता है तो उसे वांगजी पकड़ लेता है और कहता है कि तुमने अभी तक अपनी पनिशमेंट पूरी नहीं किया है, तो जल्दी चलकर पनिशमेंट पूरी करो। तभी यहाँ पर वूशान कहता है कि तुम्हारा दिमाग खराब है ना, क्योंकि मैं पनिशमेंट पूरी करूँगा ही नहीं। और इसके बाद इन दोनों में फिर से लड़ाई वाला माहौल बन जाता है। सो इसी के साथ हमारा ये पार्ट यहीं पे खत्म हो जाता है। Thank you so much guys for watching.